चक्रवाती तूफान दाना की दस्तक बहुत ही जल्द देश के कुछ हिस्सों में होने जा रही है और इसके चलते क्या कुछ तैयारियां की गई हैं ये भी आपको विस्तार से बताएंगे। कितना क्षेत्र प्रभावित होगा ये भी आपको बताएंगे। कहां-कहां पर इसका बहुत ज्यादा असर हो सकता है ये भी आपको बताएंगे। देखिए, अंडमान सागर से उठा चक्रवाती तूफान दाना बंगाल की खाड़ी की तरफ बहुत तेजी से बढ़ रहा है और cyclone 24 अक्टूबर की आधी रात या 25 अक्टूबर को पुरी में टकराएगा, पुरी तट से टकराएगा और इस दौरान 120 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलने वाली हैं। 3000 से ज्यादा पर्यटकों को सुरक्षित घर भेज दिया गया है। होटल की बुकिंग 4 दिन के लिए कैंसिल कर दी गई है, रोक दी गई है। ओडिशा में 14 जिलों के सभी स्कूल कॉलेजों की 25 अक्टूबर तक छुट्टी कर दी गई है। कर्मचारियों की छुट्टियां रद्द हो चुकी हैं क्योंकि यहां पर काम बढ़ जाएगा। ओडिशा में करीब 10 लाख लोगों को शिफ्ट किया जा रहा है। जो तट के आसपास के निचले इलाके हैं वहां के लोगों को शिफ्ट किया जा रहा है ताकि जनहानि से बचा जा सके। पुरी के जगन्नाथ मंदिर के पुजारी रामकृष्ण प्रतिहारी के मुताबिक इस दौरान मंदिर में होने वाली सभी पूजा विधि विधान से अपने समय पर होंगी, लेकिन श्रद्धालुओं से 25 अक्टूबर तक नहीं आने की विनती की गई है ताकि श्रद्धालु आएंगे नहीं, भीड़ होगी नहीं और लोगों की जान को खतरा नहीं होगा। तूफान का जो असर है वो बंगाल में भी देखने को मिलेगा। ओडिशा में 150 तो बंगाल में एक सौ अंठानबे ट्रेनों को रद्द किया गया है। देखिए, अब ट्रेनों का जो रफ्तार है इस पर भी रोक लगा दी गई है। ओडिशा में जहां 150 ट्रेनों को कैंसिल किया गया है, बंगाल में एक सौ अंठानबे ट्रेनों को कैंसिल कर दिया गया। सरकार ने दीघा, पूर्वी मेदिनीपुर और दक्षिणी 24 परगना जिलों से करीब 1.5 लाख लोगों को निकालकर सुरक्षित स्थान पहुंचाया है। और ये माना जा रहा है कि 21 अक्टूबर से अंडमान सागर से निकला चक्रवाती तूफान दाना ये बंगाल की खाड़ी होते हुए पूरी तट से टकराने वाला है। cyclone का जो असर है वो 6 राज्यों में होगा। पश्चिम बंगाल जहां पूर्व मेदिनीपुर, पश्चिम मेदिनीपुर, दक्षिण 24 परगना और उत्तर 24 परगना जहां पर जोरदार बारिश के आसार हैं। 23-24 अक्टूबर के बीच भारी बारिश हो सकती है। दूसरा है ओडिशा, 24 अक्टूबर को पुरी, खुर्दा, गंजम और जगत सिंहपुर जिलों के लिए अलग-अलग भारी बारिश की चेतावनी जारी कर दी गई है। रेड अलर्ट जारी किया गया है। बिजली के साथ आंधी तूफान की संभावना है। आंध्र प्रदेश भी इससे प्रभावित रहने वाला है, जहां पर आंध्र प्रदेश के रॉयल सीमा क्षेत्र में भारी बारिश के साथ ही 30 से 50 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से यहां पर हवाएं चलेंगी। कर्नाटक भी इसकी चपेट में आने वाला है। तूफान के आने से पहले ही कर्नाटक में भारी बारिश, बाढ़ जैसे हालात पहले से बने हुए हैं, लेकिन अगर ये तूफान दस्तक देता है तो इसमें और ज्यादा दयनीय स्थिति बन सकती है। तमिलनाडु भी इससे अछूता नहीं है, जहां पर पुडुचेरी आईएमडी ने दक्षिण भारत के तमिलनाडु और पूर्वी भारत के कुछ राज्यों में 5 दिन तक भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। cyclone से निपटने की तमाम तैयारियां भी की गई हैं। क्या तैयारियां हैं, किस स्तर पर की गई हैं, वो भी विस्तार से आपको बता दें। 29 में से 24 तटीय जिलों में तूफान का व्यापक असर होने की संभावना है और इसके चलते Odisha disaster rapid action force इक्यावन, फायर ब्रिगेड की एक सौ अठहत्तर, नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फोर्स की 20 टीमें लगा दी गई हैं। 28 अक्टूबर को 11 इंच तक बारिश हो सकती है और इसलिए लोगों ने मंगलवार को ही लगभग खाली कर दिया है पूरा इलाका। सरकारी बसों ने पर्यटकों को स्टेशन छोड़ा और इसलिए प्लेटफॉर्म रात भर भरा रहा। यहाँ पर भारी भीड़ देखने को मिली है। और ये देखिए जो तमाम तैयारियां की गई हैं, इसके बीच में दाना नाम सऊदी अरब ने दिया है, क्योंकि इसका जो मतलब है वो है उदारता। तूफान का दाना नाम सऊदी अरब ने दिया है और अगर किसी आंधी की गति बासठ किलोमीटर प्रति घंटे से अधिक है तो इसे एक विशेष नाम देना जरूरी होता है। यही तूफानी हवा अगर एक सौ सैंतीस किलोमीटर प्रति घंटे पहुंचती या पार हो जाती तो इसे चक्रवाती तूफान कहते हैं। अब देखिए इसका असर आ, राज, कई राज्यों में पड़ने वाला है, जिसकी तमाम तैयारियां पहले से ही कर ली गई हैं। जो तटीय इलाकों के आसपास के क्षेत्र हैं, ग्रामीण क्षेत्र हैं, जहां पर बड़ी संख्या में लोग रहते हैं, उनको वहां से सुरक्षित जगह शिफ्ट किया गया है ताकि बाढ़ जैसी स्थितियां अगर पर बनती हैं तो लोगों की जान ना जाए, लोगों को नुकसान हो। हालांकि आर्थिक रूप से नुकसान तो कई लोगों को होना ही है, लेकिन जान का जो नुकसान होता है उससे बचने के लिए पहले से ही राज्य सरकारें अलर्ट हो चुकी हैं। तमाम व्यापक इंतजामात किए गए हैं रहने के, खाने पीने के और सुरक्षित स्थान पर रुकवाने की पहले से व्यवस्था कर ली गई है। बाकी इस तूफान दाना को लेकर आपकी क्या कुछ राय है और कैसे मदद की जा सकती है, कैसे बचा जा सकता है, News18 ने सभी को पहले से अलर्ट करना शुरू कर दिया ताकि आप खुद की सुरक्षा पर विशेष ध्यान दें, सतर्क रहें, सुरक्षित रहें, सावधान रहें।